नमस्कार साथियो आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है एक बहुत ही बहतरीन और महतोपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित है चर्चा करेंगे किस परकार से जो टेकनोलोजी है अब उसका एक अच्छा उपयोग का उधारन देश के अंदर देख वन्य जीव जब दिखाई देते हैं तो काफी ज़्यादा परेटन का सुरूत भी हमारे लिए ये बन जाते हैं लाकों की संख्या में लोग जंगलों के अंदर जाते हैं और इन जानवरों को इन वन्य जीवों को देख कर काफी ज़्यादा उतसाहित होते हैं लेकिन इसका दूसरा चरण भी कहीं कहीं देखने को मिलता है कि जंगलों के अंदर आग लग जाती है जावर जब जंगल के अंदर कभी आग लगती है तो मन के अंदर थोड़ी चिंताएं आती है कि ये आग आखिर लगी कैसे और इस आग को इतनी गंभीर हो चुकी है इसका पता आखिर सरकार को क्यों नहीं चला और सरकार को पता चलने के बाद इस आग को बुझाया क्यों नहीं जा सका क्योंकि फिलहाल की तारिक में यदि हम देखे हैं तो किसी भी जंगल में यदि आग लगती है तो उसका पता तभी लग पाता है जब वो विराट रूप ध देखने को मिलती हैं तो Artificial Intelligence की मदद से आब बुझाई जाएगी जंगल की आग क्या कुछ हुआ है टेक्नलोजी के बारे में आज की सेशन में विस्तार पूर्वक करेंगे चर्चा तमाम इस प्रकार की न्यूज और जंगलों के अंदर लगी हुई आग और साथ में चिंताए कि जो वन जीव यहां रहते हैं इन जंगलों के अंदर उनका आखिर क्या हुआ होगा मैसिव फायर्स होती है इनके बचाव के लिए जो प्रयास किया जा रहा है वो न्यूज आप देखते हैं कि पेंच टाइगर रिजर्व गैट्स AI बेस्ट फायर डेटेक्शन सिस्टम बहुत ही बहतरीन ये खबर आपके सामने हैं इंडिया के अंदर एक टाइगर इसको आप जानते हैं पेंच टाइगर रिजर्व जो है हमारे महराष्ट और साथ में मध्यप्रदेश के बॉर्डर पर ये इस्थित है पेंच टाइगर रिजर्व इसके अंदर आर्टीफिसियल इंटेलिएंस बेस्ट फायर डेटेक्शन सिस्टम मिल गया है एक ऐसा सिस् पहले ही काबू पालिया जाएगा इस परकार की टेक्नलोजी है थोड़ा सा जानते हैं पेंच टाइगर रिजर्व के बारे में क्या कुछ है इसके अंदर आप देखने हैं पेंच टाइगर रिजर्व तो ये जो एक किताब लिखी थी रूडियार्ड किपलिंग ने आपने ये किताब लिखी थी तो काफी अपने आप में बहुत सारी वापने समेटे हुए वैठा है अपने साथ पेंच टाइगर रिजर्व कहां पर ये इस्तित है तो आप देखते हैं ये हमारा मद्यप्रदेश का मैप मद्यप्रदेश के मैप के अंदर ये एक पेंच नदी आप से एक और खासियत है यहां की ये तो जबलपुर से लेकर नागपुर का जो रोड है इंडिया का पहला डेडिकेटेड फॉरेस्ट का ये कॉरिडोर है पहला ये इंडिया का इस प्रकार का कॉरिडोर है आप देखते हैं इंडिया's first dedicated wildlife corridor on NH44 आप इसको याद रख सकते हैं कि इंडिया का पहला dedicated wildlife corridor कॉरिडोर कॉन सा है तो NH44 है क्या खासियत है इसकी तो इसके नीचे से कुछ इस प्रकार से इसको बनाया गया है पिलर्स के उपर इसको बनाया गया है कि जो जंगली जीव हैं जो जन्तु हैं उनको आने जाने में किसी प्रकार की बाधा उत्पन ना ह पड़े कुछ इस प्रकार से उठा कर इसको बनाया गया है कि जो जंगली जीव जन्तु हैं वो इसके नीचे से अपना रास्ता पार कर जाए इतनी बहत्रीन ये जगह बनाई गई है अब थोड़ी सी चर्चा करते हैं टेक्नोलोजी के बारे में तो क्या लगाया गया है तो कैमरा जो है वो लगाया गया है इस कैमरी की खास बात ये है कि इसके अंदर सेंसर हैं ये काफी दूर तक निगरा नी रख सकता है और कहीं भी आग लगती है तो ये कैमरा सक्षम है कि कभी-कभी बादल कौन से हैं और धुआ कौन सा है इसके अंदर पता नहीं लग पाता है और जानकारी सटीक रूप से ये दे सकता है। अब तक किस प्रकार से पता लगाय जाता था तो अब तक जो अंतरिक्ष के अंदर सेटलाइट छोड़ी हुई हैं उनकी तस्वीरों के माध्यम से पता लगाय जाता था कि कहीं जंगल में आग तो नहीं लग गई है। अब सेटलाइट के उपर अब तक सिस्टम बेस दूआ करते थे लेकिन अब सेटलाइट के साथ साथ के मिल जाएगी टेक्णलोजी आटिफिस एंटी लेंज रेंस मिल जाएगा। सारी की सारी डेटा की गैदरिंग डेटा का इंटर्पर्टेशन डेटा का किनलिसिस करने के आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है horizontally भी ये काम कर लेता है vertically भी ये काम कर लेता है और बहुत ही बहतरीन काफी जाता ये अच्छा केमरा माना जाता है अब ये जो है artificial intelligence पॉबर्ड ये camera है ये जो technology है पूरा platform है इसको नाम दिया गया है पेंटेरा आप इसको याद रख सकते हैं पेंटेरा नाम की जो technology है उसके माध्यम से पेंच टाइगर रिजर्व के अंदर ये व्योस्थाएं की गई है एक CCTV control room लगाया गया है जिस control room के माध्यम से जो camera लगाया गया है satellite जो उपर अंतरिक्ष में है उन सब का data collection के लिए उस data क interpretation के लिए CCTV control room है और इसके माध्यम से तुरंत पता लगा लिया जाएगा कि कहां आग फैली है या नहीं फैली है कि बादल है या आग है और हमारे जंगलों को सुरक्षेत रखने के लिए ये technology काम आएगी और आने वाले भविस्ट में हो सकता है कि और जो हमारे reserves हैं उनके अ पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करना अपने साथियों के साथ सेयर करना बिल्कुल ना भूले और अगर चैनल पर पहली बार पदारे हैं तो परिवार में आपका बहुत-बहुत स्वागत है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए मिलेंगे अगले सेशन में तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद जैन